आज दरबार में किसी भी मामले की सुनवाई नहीं होगी, क्योंकि आज हम एक घोषणा करने जा रहे हैं, एक प्रतियोगिता की घोषणा, एक ऐसी प्रतियोगिता जो ये निर्धारित करेगी कि संपूर्ण विजयनगर में सर्वाधिक बुद्धिशाली व्यक्ति कौन है।
परंतु महाराज, इस प्रतियोगिता की क्या आवश्यकता है? ये तो समस्त विजयनगर जानता है कि सर्वाधिक बुद्धिमान कोई और नहीं, पंडित रामाकृष्ण है।
गोपाल कृष्णन जी, आपका स्वर ऊंचा नहीं था, हम सुन नहीं पाए। कृपया एक बार पुनः कहें, आपने क्या कहा, थोड़े ऊंचे स्वर में।
हमने कहा महाराज, सर्वाधिक बुद्धिमान कोई और नहीं, पंडित रामाकृष्ण है।
सत्यवचन गोपाल कृष्णन जी, सत्यवचन।
क्षमा चाहते हैं महाराज, क्षमा कीजिए। ऐसा नहीं है कि विजयनगर में मात्र पंडित रामाकृष्णा ही बुद्धिमान है। आपको तो ज्ञात है महाराज कि पंडित रामाकृष्णा ने जो कुछ भी सीखा है हमारी ही छत्र छाया में सीखा है। है ना पंडित रामाकृष्णा, है ना? बोलिए बोलिए।
अवश्य गुरुवर, इसमें तो कोई संदेह ही नहीं कि आप अत्यंत बुद्धिशाली हैं।
धन्यवाद महाराज।
परंतु समस्त विजयनगर में आपके और पंडित रामाकृष्णा के अतिरिक्त भी तो बुद्धिशाली व्यक्ति होंगे, परंतु किसी कारणवश उनकी प्रतिभा, उनकी बुद्धि, उनकी योग्यता हमारे समक्ष कभी आ नहीं पाई, कभी हम उसे परख नहीं पाए।
सत्यवचन।
इसलिए हमारे मन में यह विचार आया कि क्यों ना एक ऐसी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाए जिससे यह निर्धारित किया जा सके कि संपूर्ण विजयनगर में सर्वाधिक बुद्धिशाली व्यक्ति कौन है। जो भी इस प्रतियोगिता में विजयी होगा उसे बुद्धि शिरोमणि की उपाधि मिलेगी। अब बुद्धिमत्ता की इस प्रतियोगिता में क्या हो, इसका स्वरूप कैसा हो, यह निर्धारित करने के लिए आप सब अपने अपने सुझाव दीजिए।
हाँ हाँ हाँ, हम ऐसा उपाय बताएंगे जिसे कोई काट नहीं पाएगा।
आपसे हमें यही आशा थी गुरुवर।
महाराज, सबसे बड़े बुद्धिमान के साथ साथ सबसे बड़ा ज्ञानी वही होगा जो साक्षात ईश्वर के दर्शन करवा देगा।
गुरुवर, ये तो सर्वोत्तम उपाय है। <laughs> शिव जी के दर्शन।
फिर तो आप ही विजयी होंगे गुरुवर, क्योंकि शिव जी के साक्षात दर्शन तो केवल आप ही को होते हैं और आप ही हैं जो सबको दर्शन करवा भी सकते हैं। क्यों?
तो बस बात समाप्त हो गई।
गुरुवर, ये सुझाव किसी अन्य प्रतियोगिता के लिए रख लेते हैं, क्योंकि ये बुद्धिमत्ता की कसौटी परखने के लिए उचित नहीं है। हमें तो किसी ऐसे सुझाव की खोज है जो ये निर्धारित कर सके कि विजयनगर का सर्वाधिक बुद्धिशाली व्यक्ति कौन है। आप इस विषय में मौन क्यों हैं पंडित रामाकृष्णा? आप भी अपना सुझाव दीजिए।
महाराज, मेरे विचार से तो सबसे बुद्धिमान व्यक्ति वही होगा जो ये पता लगा सके कि इस प्रतियोगिता वाली बात को आपके मस्तिष्क में डाला किसने।
महाराज, महाराज, हम आपसे रुष्ट होने वाले हैं। हाँ
लो, अब आपको क्या हुआ?
महाराज, आपने महारानी चिन्ना देवी के कहने पर बुद्धिमानी की प्रतियोगिता का आयोजन करवाया, किंतु अब यदि आपने सर्वश्रेष्ठ भोजन बनाने वाली प्रतियोगिता नहीं रखी ना, तो हम आपसे रुष्ट हो जाएंगे।
महारानी तिरुमालंबा, यदि आप हमसे पूछें तो इस प्रकार की कोई भी प्रतियोगिता सर्वथा व्यर्थ ही सिद्ध होगी।
महाराज,
हमारा कहने का अर्थ ये है कि ऐसी किसी प्रतियोगिता का क्या लाभ जिसके विजेता का पहले से ही सबको पता हो, क्योंकि विजयनगर तो क्या, यदि संपूर्ण विश्व में स्वादिष्ट भोजन बनाने की कोई प्रतियोगिता आयोजित की जाए तो उसका तो केवल एक ही विजेता होगा, हमारी महारानी तिरुमालंबा।
<laughs> सच्ची महाराज? महाराज, आपने तो हमें प्रसन्न कर दिया। <laughs> इसी उपलक्ष्य में हमने आपके लिए पीपल के पत्ते और बरगद की छाल की विशेष चटनी बनाई है। <laughs> महाराज, चख के बताइए तो कैसी बनी है। लीजिए महाराज, चखिए।
क्या बात है छोटी महारानी। महाराज चखिए ना, चखिए चखिए।
महाराज की जय हो, महाराज की जय हो।
आइए गुरुवर, आइए। प्रणाम गुरुवर। आप सही समय पर आए गुरुवर। महारानी तिरुमालंबा ने पीपल के पत्तों और बरगद की छाल की स्वादिष्ट चटनी बनाई है, आप भी ग्रहण कीजिए।
ये भोजन हम ग्रहण करें? ना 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 ना, नहीं। हमारा कहने का तात्पर्य ये है महाराज, हम उधर नहीं नेत्र भरने आए हैं। आपके दर्शन हो गए, आत्मा तृप्त हो गई, अब हम जा रहे हैं। हमें वो 10 स्वर्ण मुद्राएं खर्च करनी है महाराज। आज्ञा दीजिए महाराज। महाराज की जय हो, महारानी की जय हो। चलते हैं।
गुरुवर संभालिए।
गिर गए महाराज। नहीं, हम ठीक है, हम ठीक है। क्या बताएं, चोट बहुत तीव्र लगी है।
गुरुवर भी ना।
हमारा महाराज के दर्शन करना अति आवश्यक है।
हाँ सैनिक महोदय, हमें अपनी स्वर्ण मुद्राएं खर्च करनी है, अतः आपसे विनती है हमें भीतर जाने दीजिए।
रोकिए मत, जाने दीजिए, जाने दीजिए,
जाने दीजिए सैनिक महोदय, कुछ तो दया।
द्वारपाल, उन्हें आने दो।
जी महाराज।
प्रणाम महाराज।
प्रणाम महाराज।
प्रणाम महाराज। प्रणाम महाराज।
प्रणाम महाराज।
प्रणाम महाराज।
छोटी महारानी, वो पंडित रामाकृष्ण हैं और उनकी इस बात में अवश्य ही कोई ना कोई बात होगी। क्यों महाराज, देख लिया आपने पंडित रामाकृष्ण की बुद्धिमानी? आप भोजन भी ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं।
पंडित रामाकृष्ण, ये क्या किया आपने? ऐसे तो रात्रि तक हमारी मुंह दिखाई ही होती रहेगी। ये कैसी बुद्धिमानी है?
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.